यह मानता हूं कि स्री अखले से अदो जी और समाजवादी पार्टी इनका रिस्ता नाता जैसे आतंकवादियों के साथ पहले से प्रकट होता रहा है किस प्रकार से 2013 में इन्हों ने जो आतंकवादी हमले हुए थे उनके इन्होंने मुकदमे वापस लिये किस प्रकार से फिर उन्हों मुकदमों को वापस लेने से मान्य उचने आलेने रोक लगाई और फिर उस पे मुकदमा चला और उनको आजीवन कारवास और फांसी तक की सजा हुई किस प्रकार से अभी मेरे पास उपलब्ध है यह जो उत्तर प्रदेश का था उसके पिता के साथ स्री अखले स्यादोजे की फोटू आसपश्ट यह दिखाई दे रही है कि यह पहले से ही किस प्रकार के लोगों के साथ इनका रिस्ता इतनी बड़ी घटना गोरचनात मंदि पर जो हमला है वह हमला साधान नहीं है वह एक बहुत गंभीर घटना थी और उस गंभीर घटना की जाच में जुटी हुई पुलिस का मनोबल तोड़ने या ऐसे अपराद करने वालों का मनोबल बढ़ाने का यहां प्रया स्री अखले स्यादो जी के द्वारा जो किया गया है मैं उसकी कड़ी भरसना करता हूं और स्री अखलेज जी को यह असवश्त तवर से कहना चाहता हूं कि अगर खुल करके बताएं अगर उनको आतंकवादियों से इसनी मलब आपरादियों से मैं अभी इस विक्ति को जो जाच के दाएरे में है उसके बारे में इनको टिपन की संगटनों से पता चलते हैं कई लोगों से पूश्ता जारी है इस वीच में समाजवादी पार्टी के राश्टी अध्यच और नेता विपच्च के रूप में जिनोंने सदन में आकर के सपत लिये यह बहुत ही घटिया है बहुत ही निंदनी है मैं इसकी कड़ी भरसना कर करता हूं और इस प्रकार के बयानों से स्री अकले स्यादो जी बाद आएं ऐसा मैं उसे करता है